हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Study Fusion पर। और जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, हम draughtsman mechanical का DRDO के लिए CRASH COURSE कर रहे हैं, तो उसी क्रम की ये आठवीं वीडियो आज हम लेकर आए हैं। सेवन वीडियोज़ हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो उनको भी ज़रूर देख लें। और दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे ज्योमेट्रिकल डायमेंशन एंड tolerancing की, GD&T। ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड सभी एग्जाम्स में कुछ क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें। तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ेंगे दोस्तों। जो GD&T होता है दोस्तों वो हमारा कंट्रोल करता है shape and position of a feature. तो ये क्वेश्चन बहुत ही बार पूछा जाता है कि GD&T क्या कंट्रोल करता है, तो उसमें ऑप्शन होते हैं कि ये शेप को कंट्रोल करता है, position को करता है, शेप एंड position दोनों को करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हमेशा यही होगा कि ये हमारा शेप एंड position दोनों को कंट्रोल करता है। उसके बाद दोस्तों इसमें जो हमारे सिंबल या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं वो होते हैं हमारे चौदह टाइप के। तो फोर्टीन GD&T के हमारे पास सिंबल होते हैं, ये भी आप ध्यान रखेंगे। देखिए दोस्तों फीचर कंट्रोल फ्रेम, ये जो दोस्तों रेक्टेंगल में जो ये चीज़ें लिखी होती हैं ये हमारा कहलाता है फीचर कंट्रोल फ्रेम। और इसी के अंदर हमें अपनी सभी, सभी GD&T के सिंबल और टॉलरेंस सभी हमें इसमें शो करने होते हैं। तो सबसे पहले इसमें GD&T का हमारा सिंबल दिखाया जाता है। उसके बाद जो ये जो है दोस्तों ये हमारा टॉलरेंस है। उसके बाद ये जो है दोस्तों ये हमारा कहलाता है मॉडिफायर। मॉडिफायर हमारा ये जो एम का मतलब है यहाँ पर है मैक्सिमम मटेरियल कंडीशन। इसके अलावा और भी प्रकार के मॉडिफायर हो सकते हैं एज पर रिक्वायरमेंट। उसके बाद हम यहाँ पर दिखाते हैं डेटम। डेटम की रिक्वायरमेंट हमारे सिंगल डेटम की भी हो सकती है या फिर मल्टीपल डेटम्स की भी हो सकती है। तो इसी प्रकार यहाँ पे दिखाया गया है primary datum, secondary datum, tertiary datum. तो ये हो गया हमारा फंडा फीचर कंट्रोल फ्रेम का। इसके बाद हमारे GD&T के जितने भी कैरेक्टरिस्टिक हैं उनको हम पांच कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, तो जो है हमारा form, profile, orientation, location and run out. तो इन सभी की दोस्तों वन बाय वन बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं फॉर्म टाइप की। और फॉर्म टाइप में हमारे पास चार प्रकार के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। एक होता है straightness, फिर flatness, एक राउंडनेस या circularity और फोर्थ होता है cylindricity. और इसमें अगर डोटम की बात करें दोस्तों तो डोटम इस प्रकार की फॉर्म टाइप के जितने भी टॉलरेंस होती है इनमें अलाउड नहीं होता है। और डोटम जो होता है दोस्तों वो एक प्रकार का रेफरेंस है जिसके रेफरेंस में हम अपनी टॉलरेंस को देते हैं। तो आगे के उसमें हम डेटम का भी एक एग्जांपल देख लेंगे कि क्या डेटम होता है। अब यहाँ पर बात करें वन बाय वन सभी की, तो straightness, straightness का जो सिंबल है दोस्तों वो यहाँ पर दिखाया गया है। ये हमारा straightness का सिंबल है और ये हमारे किसी भी लाइन या सरफेस की straightness या फिर सीधेपन को दर्शाता है कि हमारा कोई भी लाइन या सरफेस कितना स्ट्रेट है।
उसके बाद सेकंड है दोस्तों flatness. Flatness हमेशा एक टू डी प्लेन के ऊपर ही काम करता है, तो यहाँ पर इसकी flatness की टॉलरेंस को ये दर्शाता है, ये हमारा flatness का सिंबल है। उसके बाद थर्ड है राउंडनेस, और यह हमें दर्शाता है कि हमारा कोई भी सर्कल राउंडनेस में कितना डेविएशन उसमें हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों एक बात ध्यान रखेंगे, राउंडनेस या circularity जो है वो हमेशा एक टू डी प्लेन में काम करती है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ है cylindricity. Cylindricity भी राउंडनेस की तरह ही होता है, लेकिन cylindricity में डिफरेंस क्या होता है कि ये हमारा एक थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट में काम करता है। तो यह एक पूरे सिलेंडर पे काम करेगा और ये एक टू डी प्लेन में काम करेगा, एक सर्कल पे काम करेगा। तो ये हमारे हो गए फॉर्म के। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों प्रोफाइल टाइप जो हमारा होता है टॉलरेंसिंग्स का, उसमें हमारे पास दो प्रकार के सिंबल्स होते हैं। एक होता है profile of line और दूसरा होता है profile of surface. तो profile of line में जो हमारे पास सिंबल होता है वो ओपन सेमी सर्कल होता है, और जो हमारा profile of surface होता है वो हमारा क्लोज्ड सेमी सर्कल होता है। तो profile of line की अगर बात करेंगे दोस्तों तो ये हमारा किसी भी लाइन की प्रोफाइल को कंट्रोल करता है। और इसमें क्या है दोस्तों, डोटम की अगर बात करें तो यहाँ पे समटाइम डोटम रिक्वायर हो सकता है और कभी-कभी रिक्वायर नहीं भी हो सकता है। तो जैसे कि यहाँ पर डोटम दिया गया है दोस्तों, देखिए ये हमारा ए डोटम है और ये हमारा बी डेटम है। तो ये इन दो लाइन से हमें यहाँ पर डेटम दिया गया है कि इसके अकॉर्डिंग, इन डेटम्स के अकॉर्डिंग हमारे जो प्रोफाइल है वो कितना डेविएशन उसमें अलाउड है। तो ये हमारा हो जाएगा profile of line. उसके बाद profile of surface जो होगा दोस्तों, ये हमारा थ्री डी ऑब्जेक्ट में काम करेगा, एक सरफेस पे काम करेगा। दोनों सेम है, बट फ़र्क इतना है कि ये हमारा टू डी में काम करता है, ये हमारा थ्री डी में काम करता है। तो ये हमारे हो जाएंगे दोनों profile of line and profile of surface. Next, next है हमारा ओरिएंटेशन। इसमें अगर डोटम की बात करें तो डोटम हमेशा रिक्वायर होगा यहाँ पर, ऑलवेज रिक्वायर्ड। और यहाँ पे तीन प्रकार के हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक हैं, parallelism, angularity एंड perpendicularity. तो किसी भी डोटम से अब कोई भी दूसरा सरफेस पैरेललिटी में कितना डेविएट कर सकता है, ये हमारा parallelism बताता है। उसके बाद इसी प्रकार से ये सेकंड है हमारा angularity और थर्ड है हमारा उसी प्रकार से perpendicularity. तो यहाँ पे perpendicularity में देखेंगे तो ये सरफेस जो है हमारा, ये हमारा ए डेटम है, उसके रेफरेंस में हमारा ये जो सर्कल है, ये जो होल है हमारा, ये कित perpendicularity में कितना डेविएशन अलाउड है इसमें यहाँ पर दिया गया है। तो इस प्रकार से ये तीनों हो जाएंगे हमारे ओरिएंटेशन के।
नेक्स्ट है हमारा लोकेशन। लोकेशन में भी हमारे पास तीन टाइप के यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। एक है position, सेकंड है concentricity और थर्ड है हमारा symmetry. और यहाँ पे अगर डेटम की बात करें तो दोस्तों हमेशा यहाँ पर डेटम रिक्वायर होगा। जैसे यहाँ पे position देखें तो डेटम ए और डेटम बी के रेफरेंस में हमें इस होल की position के लिए tolerancing यहाँ पर दी गई है। सेकंड जो concentricity की बात करें तो यहाँ पर ए डेटम दिया गया है, ये इस सर्कुलर पार्ट के लिए डेटम है और इसके रेफरेंस में हमें इस वाले सर्कुलर पार्ट का concentricity दी गई है। तो ये इसके रेफरेंस में कितना कंसेंट्रिक है ये हमें दिखाया गया है। इसके बाद जो थर्ड वन है दोस्तों symmetry. Symmetry के लिए सिंबल हमारा ये है, डेटम यहाँ पर दे दिया गया है और उसके अकॉर्डिंग उसके रेफरेंस में हमें यहाँ पर इसकी symmetry के लिए टॉलरेंस दी गई है। तो इन तीनों के सिंबल आप देख लीजिएगा, position का सिंबल, concentricity का सिंबल और symmetry का सिंबल। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है दोस्तों run out, और इसमें भी दोस्तों डोटम ऑलवेज रिक्वायर्ड, इसमें भी डोटम हमें हमेशा देना होगा। और ये भी हमारे पास दो प्रकार का होता है, सर्कुलर run out और total run out. और दोस्तों run out की जो टॉलरेंस है वो हमेशा सर्कुलर पार्ट में ही दी जाती है।
तो जब भी हम किसी सर्कुलर ऑब्जेक्ट को रोटेट करते हैं तो उसके तो उसके सेक्शन या फिर सरफेस में आने वाले वेरिएशन को कंट्रोल करने के लिए ये run out की टॉलरेंस हम देते हैं। तो सर्कुलर run out जो है दोस्तों वो हमेशा हमारे टू डी सेक्शन पे काम करेगा और और हमारा total run out हमारा एक सरफेस यानी थ्री डी ऑब्जेक्ट में काम करेगा। तो इन दोनों में भी वही टू डी और थ्री डी का फ़र्क है। तो ये दोस्तों हमारा हो गया run out. और run out का सिंबल आप देख सकते हैं कि जो सर्कुलर run out है उसमें हम सिंगल एरो ऐसे दिखाएंगे और total run out में ये दो एरो जॉइंड इस प्रकार से दिखाते हैं। तो ये हमारे सभी टाइप के GD&T symbols हमने कवर कर लिए हैं। एक बार सभी सिंबल्स को एक टेबल में हम देख लेते हैं। तो ये हमारे देखिए दोस्तों फॉर्म के प्रोफाइल के orientation, location and run out, इन सभी सिंबल्स के नाम आपको एग्जैक्टली पता होने चाहिए। क्वेश्चन हमेशा सीधा पूछा पूछा जाता है कि एक सिंबल दिया जाता है और उसका नाम पूछा जाता है कि ये कौन सा सिंबल है। तो ये सभी सिंबल और उनके कैरेक्टरिस्टिक के जो नेम है वो आपको अच्छे से याद होने चाहिए। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कर दे, इसे शेयर कर दे अपने दोस्तों के साथ। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you and take care.